दोस्तों, अभी IDFC first bank लोगों को क्रेडिट कार्ड दे रहा है without verification, without income proof, without किसी बैंक अकाउंट का। कैसे दे रहा है ये सारा डिटेल्स इस वीडियो में आपको मिलने वाला है। तो मेरा आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक करके सपोर्ट कर देना और चैनल पे नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब के बेल आइकन को ऑन कर देना। सो मैं आपको बता दूं, कल के वीडियो में आप लोगों ने देखा था कि मैंने आपको दिखाया था कि Without Income Proof का, विदाउट किसी वेरिफिकेशन, विदाउट सेविंग अकाउंट का ओनली CiBil Based पे कार्ड मिल गया था। हमारे एक व्यूअर्स है, उनको भी कार्ड मिला। मेरे पास मेल आया था कि मुझे कार्ड मिल चुका है। ऐसा कैसे हो सकता है कि विदाउट वेरिफिकेशन, विदाउट किसी जांच का कार्ड मिल जा रहा है, वो भी IDFC first bank दे रहा है। सो यहाँ पे क्या होता है कि आपने मेरे काफ़ी सारे वीडियो में देखा होगा, मैंने बताया था कि यहाँ पे अभी जो बैंक है वो ओनली सिबिल को ट्रैक कर रहा है, सिबिल को देख रहा है कि अगर एक कस्टमर है, अगर वो कहीं से लोन लेता है या वो कोई भी ऐसा काम करता है तो उसके सिबिल में अपडेट ही रहता है। कोई ओल्ड लोन ले लिया, उसका पेमेंट कर दिया, उसका जो भी डिटेल्स है वो आपके सिबिल में शो करेगा। तो बैंक सिबिल को फैक्ट कर रहा है। और जितने लोगों को कार्ड मिल रहा है विदाउट वेरिफिकेशन जांच का, विदाउट किसी इनकम प्रूफ का, तो उनके सिबिल में अगर आउटस्टैंडिंग अमाउंट कम है या उनका सिबिल एकदम अच्छा खासा है, जैसे 780 या 800 है, या वो क्रेडिट कार्ड का जो यूटिलाइजेशन है अगर 30% से कम कर रहे हैं और टाइमली रीपेमेंट करना कोई गलती नहीं कर रहे हैं, और जैसे फ्लिपकार्ट पे लेटर ये जो मल्टीपल अकाउंट बनाते हैं उनकी जीप अगर इसको बंद करवाए हैं तो शायद मुझे लगता है कि बड़े आसानी से बैंक कार्ड दे सकता है। क्यों? यहाँ पे थोड़ा आप लोग कारण जान लीजिए कि ये जो IDFC first bank है अभी क्या है, यहाँ पे आप लोग के सिबिल में फायरिंग करती है। क्या देखती है आपका तीन चीज़ें, आपने कोई ओल्ड लोन ले लिया उसका टाइम से रीपेमेंट है कि नहीं, दूसरा आपके सिबिल में आउटस्टैंडिंग कितना है, तीसरा आपने फिलहाल में कहाँ कहाँ लोन अप्लाई किया, कहाँ कहाँ से आपने एक लोन आपका चल रहा है, ये चीज़ें देखता है। दोस्तों हमारे देश में काफ़ी लोग ऐसे हैं जो चीज़ों को नहीं समझते हैं। अगर एक लोन चल रहा है दूसरा लोन तैयार कर लेंगे, दूसरा लोन तुरंत ही एक्टिवेट करवाएंगे और कभी सिबिल पे ध्यान नहीं देते हैं। दोस्तों मैं अपने वीडियो के माध्यम से सभी व्यूअर्स को एक सूचना देना चाहूँगा, जितना हो सके अपने सिबिल में आउटस्टैंडिंग कम करो। आउटस्टैंडिंग कम करोगे आपका सिबिल ऑटोमेटिक इंक्रीज होगा। अगर आपका आउटस्टैंडिंग कम नहीं होगा, अगर आउटस्टैंडिंग कम कर लिया है फिर भी बार बार लोन कार्ड अप्लाई करके आप बार बार डिक्लाइन करवा रहे हो तब भी आपको दिक्कत होगा। तो कोशिश करके आउटस्टैंडिंग कम करो, फालतू पे लेटर को ब्लॉक करवाओ, only Amazon pay later use करो, बाकी और जो आ रहे हैं फालतू फालतू इसको बंद करवा दो। क्योंकि जी पे अथवा सॉरी फ्लिपकार्ट और पेटीएम भी उतना खास नहीं है मेरे हिसाब से, तो अमेजन अभी बेस्ट है। लेजी पे आया है बट अभी उतना कुछ खास नहीं है, बट ठीक ही ठाक चल रहा है। तो एक हिसाब से पे लेटर पे ध्यान कम दो, क्लोज करवा दो, सिबिल को तैयार करो, आपको IDFC first bank card जरूर मिलेगा। मेरे काफ़ी सारे व्यूअर्स को मिला, मेरे पास मेल आया, प्रूफ आया, दिखाया, मैंने चेक किया, बातें सत्य था, विदाउट किसी वेरिफिकेशन का मिल गया। तो एक काम करो, कार्ड आपको मिलेगा IDFC first bank का, ओनली अप्लाई करो ऑनलाइन, कुछ ही टाइम में कार्ड आपका अप्रूव हो जाएगा। समझ चुके होंगे। अगर आपको ये वीडियो सही लगा तो वीडियो को लाइक करना, दोस्तों में शेयर कर देना। आप बताना कि आपके सिबिल में कितना आउटस्टैंडिंग अमाउंट है। मेरे चैनल पे काफ़ी सारे वीडियो हैं, आप देख के पता कर सकते हैं। तो वीडियो को लाइक करके सपोर्ट कर देना और चैनल पे नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब के बेल आइकन को ऑन कर देना। तो फिर मिलते हैं नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।